हेलो, वेलकम स्टुडेंट, सुभाष इंग्लिस स्कूल, डिजिटर लेक्चर, टुडे वी विल स्टार्ट, स्टूडी इन मैथेमेटिक्स, क्लास 4 चैप्टर 13, फिल्ट्स एंड फैंसेस, फिल्ट्स एंड फैंसेस मिस्, फिल्ट्स में सोता है खेत, या फिल्ट जगह कहीं ही खेत ठीक है और फैंसेस मिस्, उसकी 4 तरब जो फैंसेस बाउन्डरी गडर करते है और फैंसेस लगा दिते हैं ठीक है तो उसकी boundary ओके अब इसमें हम फिल्ड के बारे में फैंसेस के बारे में पढ़ेंगे ओके रहमत इस फार्मर रहमत क्या है एक फार्मर है ही ग्रो वीट इन इस फिल्ड उसने उसके फिल्ड में वीट ग्रो किये है I need a fence around my field how much wire should I buy मुझे मेरी फिल्ड को fence करना है means फिल्ड की boundary पे उसे fence करना है cover लगाना है ठीक है तो वह सोच रहा है कि मुझे कितना wire चाहिए रहमत needs to find the length of the boundary of the field can you find it from this picture see the length of each side written near it ओके अब रहमत उसके फिल्ड की boundary को find कर रहा है जैसे यहां से यहां तक की 9 meter फिर 15 meters और फिर इधर 9 meter और यहां की 21 meter तो टोटल कितनी होई प्लस करेंगे 9 9 18 18 15 15 15 21 तो टोटल हो जाएगी 54 ओके तो रहमत सोचता है 54 meters the boundary is 54 meters long तो कितनी होगी इसकी boundary 54 meters तो रहमत ब्रॉट रोल of 70 meter wire for the fences तो उसने कितना खरीदा 70 meter wires ओके नाव इस शूड आलसो डू दू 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 सेम फोर माई फिल्ड गनपत बोलता है कि एसे ही सेम में को मेरी फिल्ड के लिए भी चीए तो गनपत बोलता है can you give me the wire that is left with you I will use it for my field oh sure why not वो बोलता है कि इसमें से जिपता भी wire बसता है तुम मुझे मेरी मुझे दे दोगे तो रहमत बोलता है हाँ दे तूंगा how much wire did रहमत give to गनपत अब रहमत कितना लाया था मार्केट से wire 70 meter और उसकी थैंक्त रहमत and start fencing his own field but he needed to get more wire अब रहमत ने उसको थैंक्यू बोला और वायर ले लिया पर जो गनपत की field थी वह बहुत बड़ी थी और वह वायर छोटा पढ़िया उसे और ज्यादा चाहिए ता यह गनपत की field है अब यहाँ पर 15 मीटर है और इधर 15 मीटर है इधर 9 मीटर 9 मीटर और 18 मीटर तो हम इसको टॉटल प्लस करेंगे तो कितनी field हुई उसकी टॉटल 66 मीटर क्योंकि 15 15 13 9 9 18 18 18 प्लस किया टॉटल तो 66 मीटर आया how long is the boundary of गनपत field 66 मीटर क्योंकि हमने पांचों साइट को प्लस कर लिया how much more वायर विल गनपत नीट फोर इस फिल्ड अब 66 मीटर उसको वायर चीए और उसके पांच से सिफ 16 मीटर तो हम 66 मीटर में से 16 मीटर को माइनस कर देंगे तो कितना और चाहिए उसे 50 मीटर तो 15 मीटर जब वायर लाएगा तो उसकी field fence करेगा ठीक है तो जो boundary उसने fencing की है उसे boundary कहते हैं और जो अंदर की field है उसे area कहते हैं इस chapter में हम एरिया और boundary के बारे में पढ़ेंगे ठीक है जैसे यह शेप दिख रहा है तो इसके जो भार की महरून कलर की आपको की लाइन ट्रोवी दिख रही है इसे हम boundary कहेंगे और green green अंदर का जितना भी आपको पार दिख रहा है वह इसका area है जैसे आपका घर हुआ आप कहीं भी जाते हैं तो घर पे भी आप देखे आपका रूम आपके रूम में चारों तरफ दिवाले होती है तो वह हो गई इसकी boundary और रूम के अंदर जितना भी है वह हो गया उसका area जैसे classroom हुआ classroom हुआ तो classroom में भी चारों तरफ स्कूल हुआ ठीक आपका घर हुआ गर में चारों तरफ दिवारे रहती है तो वह उसकी boundary हो गई और अंदर का जितना भी हुआ जैसे कितने भी रूम है kitchen है लेट बात होते ह ठीक है सभी होते है bedrooms होते है driving room होता है living room होता है तो यह सब उसका area हुआ और इनमें ही अलग-अलग boundary हम बना के rooms बनाते हैं ठीक है तो इस chapter में हम क्या पढ़ेंगा आज boundary और area के बारे में ठीक है तो अब आगे पढ़ते हैं गणपत्की तो find out हो गया solution उसे कितना चीए 50 meters हो अब स्कूल गार्डन अब स्कूल गार्डन के बारे में the students of class 3rd and 4th thought of making a vegetable garden they choose a place which looks like this स्कूल के student है कौन-कौन से class के हैं class 3rd के और class 4th के अब वह आपस में सोच रहे हैं कि एक vegetable garden बनाना है तो first garden ये और second garden ये और ये बीच में रहेगा पत्मिस रोड सड़क ठीक है तो दो गार्डन है तो अब वह सब यही बाते कर रहे हैं कि इतना इसका एरिया कितना होगा इसकी बाउंडरी कितनी होगी इसी के बारे में स्टूडेंट ऑफ बहुत दर क्लासेस थोट देट गार्डन आई वस बिग बिगर सो बहुत वांटेट टू में का गार्डन वन सड़नली नीतु सेंग अब ये कैसे पता चलेगा कुन सा बढ़ा है कुन सा चोटा है तो ये सब वह आपस में बाते कर रहें कि vegetable garden जे और वहा बाउंडरी पहले प्लस करेंगे कितनी boundary पहहले है तो इसको नाप पेंगे काई से केल्स से इसकेल से नाप पेंगे ठीक है यहां पर किया है पिच्चर में छोटा है और बड़ी बड़ी फिल्ड को जब हम नापते हैं ज करते हैं तो बड़ी बड़ी scales होती है अब हमारे पास छोटी है ठीक है तो हम छोटी scale से find out करेंगे और यह picture है इसलिए ठीक है तो इसकी जो यहां की लेंद थे वो 3 मिटर है और यहां की लेंद हम find out करेंगे तो 4 ऐसे 4 है और ऐसे 3 है तो दोनों साइट 4 4 है और यहां 3 मिटर है और यहां 4 मिटर है यह भी 3 मिटर है और यह भी 4 मिटर है ठीक है इसका तो find हो गया अब हुँ चारों साइट को plus कर लेंगे चारों साइट को हम plus कर करेंगे और हम पता चल जाएगा तो 4 और 4 8 3 और 3 6 6 और 14 तो टोटल कितना हुआ 14 तो कितनी हुए इसकी बाउंडरी 14 ठीक है अब ऐसे ही सेकेंड गार्डन का करेंगे तो ऐसे 3 है और ऐसे 4 है तो सेम हुआ दोनों गार्डन का ठीक है यहाँ पर 4 मीटर है और यहाँ पर है 3 मीटर ओके स्टूडेंट ठीक है तो इसकी जो चारों साइड्स हुई वह कितनी है 12 टोटल बाउंडरी कितनी आएगी चारों साइड्स को प्लस करने पर हमें बाउंडरी फाइंड हो जाएग अगर बाउंडरी सेम ही तो एरिया भी लगब सेम ही होगा ठीक है तो बाउंडरी इसकी भी 12 है गार्डन 1 की भी और गार्डन 2 की भी पर शेप अलगे यह इस शेप में है और यह इस शेप में है ओके अब यह दोनों गर्ड आपस में बाते करें आए थिंग बहुत गार्डन्स आर इकवली बिग कॉइट पॉसिबल लेट अस फाइंड आउट इफ यूर राइट ठीक है तो यही बात यह आपस में कर रही है कि इसे लगता है कि दोनों गार्डन सेम है और दोनों बिगर है औ हमने फाइंड करके देख लिए I will need to find out if the two gardens are equally big कैसे फाइंड करेगी वह स्केल से उसकी जैसे हमने इसकेल से नापा है जैसे ही वह स्केल से नापेगी और फाइंड करेगी Now let's start worksheet class 4 chapter 13 की worksheet जो मैंने explain किया है field and fences उसी की worksheet है Okay student let's start यह field देख रही आपको यह गनपत की field है ठीक है यह मैंने आपको chapter में समझाईए तो इससे related question है how long is the boundary of गनपत's field गनपत की field की गनपत की field जो है कितनी लंबी है उसकी boundary कितनी लंबी है हमें find करना है boundary of गनपत's field कितनी है कितनी है 15 plus 15 9 ठीक है 18 और plus 9 तो हम इस दिन पांचों boundary को plus करेंगे तो हमारा answer आएगा 66 meter ठीक है 18 plus 9 plus 9 plus 15 plus 15 तो सब को plus किया थो हमारा answer आया 66 meter तो गनपत की boundary कितनी लंबी है 66 meter question number 2 look at the picture of the table cloth and tell how much less is used for one table cloth अब हमें find करना है picture देखना है और table cloth के बारे में बताना है कि इसमें कितना लंबा table cloth use होगा ठीक है इस septum boundary के बारे में पर रहे हैं और boundary कैसे find करते हैं उसकी चारों side अगर वह boundary वह जो भी picture है या जो भी shape है उसके shape के recording उसकी boundary उसकी boundary को plus करके और total उसकी boundary कितनी है हम find कर सकते हैं इससे related question number first है how much less will be used in 3 such a table cloth length of less equals to तो हम इसकी boundary को plus कर लें जैसे one meter 50 cm plus 50 cm plus one meter 50 cm plus 50 cm तो plus किया तो one और one two और ठीक है सबको plus किया तो हमारा answer आएगा four meter ये तो two meter हो गया ये one meter और ये one meter तो one meter और one meter means 50 और 50 one meter equals to 100 cm होता है तो 50 cm plus 50 cm तो 100 cm equals to one meter ठीक है तो ये हो गए three meter अब 50 cm plus 50 cm equals to 100 cm तो 100 cm equals to one meter तो total कितने meter आया है इसकी boundary four meter ओके practice now practice time question number first a square has a boundary of 12 cm find out the boundary a अब जो square दिख रहा है आपको a square इसकी boundary 12 cm है ठीक है total कितनी 12 cm क्योंकि three plus three plus three plus three three को हमें four time plus करना है तो three fours are 12 तो 12 होगी इसकी cm अब बोल रहे हैं कि boundary find करना है ओके तो हम इसे plus करके find करेंगे now boundary of a three plus three plus three plus three तो four time ने plus किया तो हमारा answer आया 12 cm किसी भी shape का हमें अगर किसी भी shape की हमें अगर boundary find करनी है तो उसकी जो जितनी भी side से और कितना centimeter है कितना meter है अगर यह पता है तो हम उसकी boundary find कर सकते हैं और कितना centimeter कितना meter है यह हम इसके से measure करके और फिर उन sides को plus करके और boundary find कर सकते हैं ठीक है portion number two if you cut a one centimeter square to get shape c what will be the length of the boundary of c a square में से हम cut कर देंगे शी shape में देखिए 1 cm का एक पार्ट हमने cut कर दिया एक shape हमने cut कर दिया तो shape ऐसा बनेगा अब हमें इसकी boundary find करनी है किसकी c की कौन से shape की c की तो solve लिखेंगे हम boundary of c तो boundary of c है 3 cm plus 3 cm plus 1 cm plus 1 cm plus 1 cm प्लस 3 cm कैसे find हुआ आप देखिए क्योंकि a में चारो साइट्स 3 3 cm की है तो यह हो गई 3 cm यह हो गई 3 cm और यह हो गई 3 cm कि तीनों साइट्स तो 3 cm की पर इस साइट्स में से उन्होंने एक shape cut कर दिया एक shape cut किया तो यह 1 cm का है यह 1 cm 1 1 cm के उन्होंने cut की है तो 1 cm कितनी time हो गया 1 2 3 4 5 time तो 5 time तो 1 हो गया और 3 time 3 हो गया इन सब को हम plus करेंगे तो हमारी boundary इतलेगी 14 cm हमारा क्या answer आएगा 14 cm ओके student एसा ही कोई भी shape हो पस उसकी अगर हमें boundary की length पता है तो हम उसे plus करके और उसकी boundary find out कर सकते ही question no.4 a hockey field is 91 meter 40 cm long and 55 meter with how long is the boundary of the field एक hockey field है जहां hockey खेलते हैं जैसे ground होते हैं अपने ground में हम hockey खेलते हैं cricket खेलते हैं तो एक hockey field है जहां सिफ hockey खेलते हैं तो उसकी length 91 meter और 40 cm है चोड़ाई है चोड़ाई विद मिस चोड़ाई 55 meter तब हमें पता करना है कि वह उस field की boundary कितनी होगी ओके तो हम find करेंगे length of the boundary of a hockey field ठीक है 91 meter 40 cm plus 55 meter plus 91 meter 45 cm plus 55 meter अब इसे plus करना है तो पहले meter meter वाले इधर लिख लेंगे और centimeter वाले इधर लिख लेंगे ठीक है और प्लस कर देंगे तो meter में answer आया 292 meter और centimeter आया 80 cm तो total field कितनी हो गई होकी की होकी field की boundary कितनी हो गई टोटल 292 meter 0.80 cm यह total उसकी field हो गई question number 5 how many small squares of size 1 cm are there in this big green square ठीक है छोटे छोटे कितने square है 1 cm के इस बड़े square में ठीक है इसमें green color करना है मैंने करा नहीं है तो आप हमें find करना है तब कैसे find करेंगे count करेंगे पहले तो row में कितने है ठीक है one two three four five six ठीक है one row में six है और कितनी row है one two three four five six six row है और six ही square है तो हम six का multiply six से कर देंगे there are 36 small square of size one centimeter in big square बड़े square में जो one one centimeter के छोटे-छोटे square है वो कितने है total 36 कैसे पता चला पहले तो हमने one line में square count कर लिए one two three four five six तो six है और row कितनी है one two three four five six तो six का multiply six से किया six six है 36 अगर हम ऐसे भी करेंगे one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty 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 one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six twenty seven twenty eight twenty nine thirty thirty one thirty two thirty three thirty four thirty five thirty six कितना टाइम लगा इसको easy way में कि फटा-फट हमको plus करने में हम मैंने आपको पहले बताया है multiple का के multiple हम multiply हम क्यों करते हैं जब जादा number और उन number को हमें plus करना हो तो हम उसको easily multiply करके और easily हम उसको plus कर सकते तो एसे ही यह square जादा है अब इने count करने में और plus करने में time लगेगा तो हमने पहले तो एसे से multiply कर दिया तो दोनों equal है तो answer यहीं आएगा और एसे भी अगर हम plus करेंगे कि one row में six है और six को six time plus करना है तो भी हमारा answer 36 ही आएगा student I hope you understand आपको आपकी notebook में अच्छे से worksheet not करनी है और practice करनी है ठीक है किसी भी shape की अगर हमें हमारे पास measure है कि यह इतनी centimeter है यह इतना meter है और उसको हमें plus करना अगर boundary find करना है तो हम उसकी sides को plus करके और boundary find कर सकते हैं थैंक यू स्टूदें